नमस्कार, आप देख रहे हैं Mobile News 24 और मैं हूं रूबी नेगी और वक्त हो चुका है Mid day news का। और मिड डे की सबसे ताजा खबर भाजपा से आ रही है, जहां भाजपा अध्यक्ष अमित शाह आज एक दिन की यात्रा पर केरल जाएंगे, जहां वे कन्नूर में पार्टी के लिए नए कार्यालय का उद्घाटन किया। इस दौरान भाजपा अध्यक्ष ने बलिदान स्मृति कार्यक्रम का भी उद्घाटन किया। और मिड डे की अगली ताजा खबर आईबी को लेकर आ रही है, जहां सीबीआई निदेशक आलोक वर्मा के घर के बाहर इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसरों के साथ हुई बदसलूकी मामले में आईबीआई ने कड़ा रुख इख्तियार करते हुए इसकी शिकायत राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से की है। आपको बता दें कि आईबी ने आरोप लगाया है कि आलोक वर्मा के सुरक्षा कर्मियों को बताने के बावजूद कि वे दूसरी सुरक्षा एजेंसी से हैं, फिर भी उनके साथ गलत बर्ताव किया गया। और मिड डे की अगली ताजा खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है, जहां उत्तर प्रदेश में भाजपा को बड़ा सियासी झटका लगा है। दरअसल सरकार में कैबिनेट मंत्री ओम प्रकाश राजभर आज लखनऊ में एक बड़ी रैली करने जा रहे हैं। सूत्रों की माने तो इस दौरान वह भाजपा से अलग होने की घोषणा कर सकते हैं। आपको बता दें कि राजभर उत्तर प्रदेश सरकार के संतुष्ट खेमे से हैं और आए दिन वह भाजपा पर निशाना साधते रहते हैं। और मिड डे की अगली ताजा खबर बिहार से आ रही है, जहां बिहार में बीजेपी और जेडीयू के बीच 2019 लोकसभा चुनावों के लिए 50-50 डील हो गई है। इसको लेकर ऐलान होने के बाद सियासी पारा चढ़ गया है। आपको बता दें कि नीतीश शाह के इस ऐलान के बाद एनडीए के अन्य सहयोगी दलों में बेचैनी उभर कर सामने आई है। इस बीच राष्ट्रीय लोक समता पार्टी चीफ उपेंद्र कुशवाहा ने भी आरजेडी नेता तेजस्वी संग चाय पर बैठकी कर एक बड़ा संकेत दिया है। और मिड डे की अगली ताजा खबर रक्षा मंत्रालय से आ रही है, जहां रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता द्वारा सैन्य अधिकारियों पर संसाधनों के दुरुपयोग को लेकर किए गए ट्वीट से बवाल खड़ा हो गया है। इस बीच सरकार ने उन्हें छुट्टी पर भेज दिया है और उनकी जगह आर्मी पीआरओ कर्नल अमन आनंद को प्रवक्ता का चार्ज दे दिया गया है। आपको बता दें कि नौसेना के पूर्व चीफ एडमिरल अरुण प्रकाश के ट्वीट पर प्रतिक्रिया जताते हुए प्रवक्ता ने सेना पर सरकारी संसाधनों का दुरुपयोग करने का आरोप लगाया था। और मिड डे की अगली ताजा खबर कश्मीर से आ रही है, जहां कश्मीर घाटी में पत्थरबाजी के चलते शहीद हुए जवान के मामले में कड़ा रुख अख्तियार करते हुए सेना प्रमुख जनरल विपिन रावत ने कहा है, पत्थरबाजों के हमले से एक जवान शहीद हो गया और तब भी लोग कहते हैं कि पत्थरबाजों को उग्रवादियों का सहयोगी न समझा जाए। आपको बता दें कि हाल ही में सीमा संगठन बीआरओ के काफिले को सुरक्षा प्रदान कर रहे जवान राजेंद्र सिंह पत्थरबाजों के हमले में शहीद हो गए थे। और मिड डे की अगली ताजा खबर रिजर्व बैंक से आ रही है, जहां रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के डिप्टी गवर्नर ने रिजर्व बैंक की स्वायत्तता का मुद्दा उठाते हुए सरकार को चेताते हुए कहा है कि अगर सरकार केंद्रीय बैंक की स्वायत्तता का सम्मान नहीं करती तो यह आर्थिक विकास के लिए बेहद विनाशकारी साबित होगा। आपको बता दें कि पिछले दिनों सरकार ने देश में पेमेंट सिस्टम के लिए अलग रेगुलेटर बनाने की बात कही थी, जबकि फिलहाल आरबीआई यह कार्य करता है।
और मिड डे की अगली ताजा खबर दिल्ली प्रदूषण को लेकर आ रही है, जहां नवंबर के शुरुआती 10 दिनों में राजधानी में प्रदूषण की भयावह स्थिति को लेकर चेतावनी जारी करते हुए सीपीसीबी ने टास्क फोर्स का गठन किया है। आपको बता दें कि केंद्रीय पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के टास्क फोर्स ने ऐसे हालात से निपटने के लिए पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण अथॉरिटी को 10 दिनों की अवधि में दिल्ली एनसीआर में निर्माण कार्यों को बंद करने के लिए सुझाव दिए हैं। और मिड डे की अगली ताजा खबर अमेरिका से आ रही है, जहां अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने सोशल मीडिया साइट Twitter पर भड़कते हुए Twitter पर अपने फॉलोअर्स को घटाने का आरोप लगाते हुए उसे पूर्वाग्रह से ग्रस्त बताया है। आपको बता दें कि Twitter ने इसको लेकर अपनी सफाई में कहा है कि वह फेक अकाउंट्स के खिलाफ एक्शन ले रहा है, जिससे लाखों खाते बंद हुए हैं। और मिड डे की अगली ताजा खबर ब्रिटेन से आ रही है, जहां इस्लामिक स्टेट के खिलाफ लड़ाई में इराक का साथ देने के लिए ब्रिटेन ने अपना हाथ बढ़ाया है। दरअसल ब्रिटेन की प्रधानमंत्री थेरेसा मे ने इराक के नए प्रधानमंत्री आदिल अब्दुल मेहदी से IS के खिलाफ लड़ाई में महत्वपूर्ण सुरक्षा साझेदारी पर सहमति जताई है। आपको बता दें कि दोनों नेता साथ मिलकर काम करना जारी रखने पर सहमत हुए हैं।
तो ये थी मिड डे की ताज़ा खबरें और ऐसी ही खबरों से अपडेट रहने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के साथ जो नोटिफिकेशन बेल है उसे भी दबा दीजिए ताकि आप भी रह सकें देश और दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट।